दोस्तो आज मैं आप सभी के लिए हरा धनिया खाने के अविदिक लाबों के बारे में जानकर क्या लिखाया हूँ धनिया तो सभी घरों में पाय जाता है कुछ लोग हरा धनिया परियोग करते हैं तो कुछ हरा और सूखा दोनों का परियोग करते हैं सूखे धनिय का परियोग मसाली के रूप में अधिक होता है और हरा धनिय का परियोग चटनी या सब्जी में डाल कर परियोग में लाया जाता है धनिया खाने का सुवाद बढ़ाने के साथ साथ कई रोगों को भी ठीक करने में आपकी मदद करता है इसलिए हम आपको दन्य के फायदे के बारे में आज जानकारी देंगे दन्य का पोदा लबक 30 cm उचा होता है और इसके पत्ते गोल कटे हुए और इसका फूल सफेद पत्रकार होता है इसके फल छोटे छोटे अंडकार होते हैं जो कि सूखने पर दो गभागों में बट जाते हैं इसका तनापत्ती फूल बीज सभी सुगंदित होते हैं धन्य गरम परवती का होता है ये अगनी दीपक जो़ार नाशक दुरबलता नाशक है इसकी हरी पत्तियां पित को शांत करती हैं दोस्तो आप जान लीजिए इसके कौन-कौन से फायदे हैं दोस्तो यदि नाक से खुन निकल रहा हो तो इसकी पत्यों का रस नाक में डालने से खुन निकल नाबंद हो जाता है दूसरा उपाय है यदि किसी की शरीद में पित्ती आ गई है तो धन्या का रस लगाने से पि मेश्री के साथ पीने से महिलाओ के शुएत परदर में लाब होता है इसे बनाने के लिए आप धन्या की हरी पत्तियों लें कूट कर इसका रस निकाल लें 20 एमल रस में थोड़ी मेश्री डालें और इसे सुबह साम खाली पेट रोज़ाना पिएं इससे आपके सुएत और उसमें सूखा धन्या डालकर पांच मिनट आग पर रखकर गरम करें उसे आग से उतारकर ठंडा कर लें और फिर इससे मालिश करें इससे आपको बहुत अराम मिलेगा दोस्तों धन्या की पत्यों का शर्वत पीने से पेशाव में जलन, प्यास, आँकों में जलन, दस्त और गैस संबंदे जितनी भी समस्या हैं वो बिल्कुल खतम हो जाती है दोस्तों ध्यान रहे दन्या की अदिकता नुक्सानदायक यूँ होती है दन्या की पतिये या दन्या की अदिक सेवन से पुर्शो की काम शक्ति कंजोर हो जाती है पर महिला का मासिक दर्ब टुक जाता है इसलिए 18-40 वर्ष के लोगों को दन्या अधिक नहीं खाना चाहिए यदि पाचन खराब हो तो आप दन्या और सोन्ट का काड़ा पीएं इससे पाचन शक्ति आपकी बहतर हो जाएगी दन्या और जीरे का शरुत पीने से शरीद में गर्मी शांद हो जाती है इसलिए इस पेको गर्मियों के मौसम में पिया जाता है जिससे लू लगने का खत्रा आपका बिल्कुल खतम हो जाएगा दोस्तो दन्या काड़ा सर्दी और खासी में भी काफे अराम पहुचाता है काड़ा बनाने के लिए 100 एमल पानी में लगवग 20 ग्राम हरे दन्या डाल कर थोड़ी देर उबा लें जब काड़ा बन जाए तो इसको मरीज को पिला दें इससे उसको बहुत ही ज़्यादा लाब मिलेगा दोस्तों ये थी जानकारी दन्या के आयर विजी गिलाबों के बारे में आप आने वाली और भी महत्तुन जानकारी और सुझूडने के लिए हमारे चैनल को सबस्क्राइब करें तब तक के लिए धन्यवाद